Hello everyone, myself RAMVILASH SINGH and I am lecturer mechanical engineering. आज हम देखने वाले हैं सब्जेक्ट ME304 CNC and automation में जो टॉपिक है आपका classification of robot based on structure of manipulator. यानी जो आपके पास जो मैनिपुलेटर है उसका स्ट्रक्चर कैसा है उसके आधार पर हम रोबोट को किस प्रकार से क्लासीफाई कर सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं हम यहाँ पर वेरियस मैनिपुलेटर कॉन्फ़िगरेशंस। मैनिपुलेटर का कॉन्फ़िगरेशन क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, उसके आधार पर हम यहाँ पे देखने वाले हैं classification. The mechanics of manipulator depends on the type of joint employed and their arrangement. यहाँ जो मैनिपुलेटर है, मैनिपुलेटर की मूवमेंट किस किस जो है कैसी होगी, वहाँ पर जो है फोर्स का एक्शन रिएक्शन कैसा होगा, तो किस पे डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा कि इस मैनिपुलेटर में जॉइंट्स किस टाइप के लगे हैं और किस प्रकार से अरेंज किए गए हैं लिंक्स को। जितने भी लिंक लगे हुए हैं मैनिपुलेटर के अंदर, तो उसको किस प्रकार से अरेंज किया गया है और जॉइंट किस प्रकार कौन जो है किस टाइप के लगे हुए हैं, तो इस पर डिपेंड करेगा कि मैनिपुलेटर की मैकेनिक्स क्या क्या मतलब जो है किस प्रकार से होगी। The purpose of robotic arm is to position the wrist in three in the three D space. Okay, तो यहाँ जो मैनिपुलेटर है, एक्चुअली मैनिपुलेटर रोबोटिक आर्म है और रोबोटिक आर्म का केवल एक ही काम है कि जो एंड इफेक्टर है उसको निश्चित लोकेशन तक पहुंचाना। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर जो एंड इफेक्टर है, एंड इफेक्टर के एंड इफेक्टर कह लीजिए या फिर इसको जो रिस्ट कह लीजिए, क्योंकि रिस्ट के एंड, क्योंकि जो है जो एंड इफेक्टर है वो रिस्ट से जुड़ा हुआ होता है, तो रिस्ट को थ्री डी स्पेस में निश्चित पोजीशन पर उसको लोकेट करना होता है, निश्चित लोकेशन तक पहुंचाना होता है। तो ये हमारा पर्पज़ होता है रोबोटिक आर्म का, मैनिपुलेटर का। ओके, तो ये जो मूवमेंट है वो किस पे डिपेंड करेगा, टोटली डिपेंड करेगा जॉइंट्स के टाइप पर और लिंक के अरेंजमेंट पर, यानी कि कॉन्फ़िगरेशन पे। तो किसी भी रोबोटिक आर्म की मैनिपुलेटर की मूवमेंट कैसी रहेगी वो किस पे डिपेंड करेगा, कॉन्फ़िगरेशन पे। जैसा कॉन्फ़िगरेशन होगा उसकी मूवमेंट भी वैसी ही रहेगी थ्री डी स्पेस के अंदर। ओके, तो according to joint movement and arrangement of links there are various basic structure configuration of the robotic arm is there. तो इन जॉइंट मूवमेंट और अरेंजमेंट के आधार पर यहाँ पर जो है हम जो है वेरियस टाइप बता सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन के। These are characterized by distribution of three arm joint among the prismatic and rotary joint. Okay, तो यहाँ जो हम देखेंगे यहाँ पर जॉइंट के टाइप्स, तो जॉइंट जैसे कि हम जानते हैं जॉइंट के टाइप या तो प्रिज्मेटिक होते हैं या तो रोटरी होते हैं। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि जॉइंट के टाइप के किस प्रकार से और लिंक किस प्रकार से अरेंज यहाँ पर किए हुए हैं।
तो इस प्रकार हम देखें तो हम रोबोट को यहाँ पर जो है पाँच प्रकार से जो है हम जो है क्लासीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है पाँच टाइप हम बता सकते हैं रोबोट्स के। First is the Cartesian robot, second is the cylindrical robot, third is the spherical robot, fourth is the articulated और anthropo anthropomorphic robot. Actually articulated robot ऐसा है जो हमारे जो है बिल्कुल हैंड के इक्विवेलेंट होता है, जो हमारा हैंड है उसके इक्विवेलेंट होता है। जिस प्रकार से हम अपने हैंड को जो है थ्री डी में कैसे भी घुमा सकते हैं अपने हाथ को, इस प्रकार से जो है इस रोबोट को भी हम जो है जो है मूवमेंट करा सकते हैं। And the fifth one is SCARA robot. SCARA robot is mainly use for assembly work. Okay, तो यहाँ पर इस प्रकार से हम जो है पांच हम जो है टाइप बता सकते हैं रोबोट के बेस्ड ऑन द कॉन्फ़िगरेशन. इसका मतलब यह है कि कार्टेशियन रोबोट के अंदर कॉन्फ़िगरेशन कुछ अलग होगा, सिलेंड्रिकल में कुछ कॉन्फ़िगरेशन अलग होगा, मतलब कि यहाँ पर जॉइंट कुछ अलग टाइप के होंगे और यहाँ जो लिंक है वो अलग तरीके से अरेंज किए हुए होंगे। स्फेरिकल में भी जॉइंट कुछ अलग होंगे और लिंक अरेंजमेंट कुछ अलग होगी। तो इस प्रकार से इन पांचों रोबोट के अंदर हमें कुछ ना कुछ अलग कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर हमको देखने को मिलता है और अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर इनका जो यूज है वो भी अलग-अलग हो जाएगा, क्योंकि जैसा कॉन्फ़िगरेशन होगा वैसे ही मूवमेंट होगी थ्री डी स्पेस के अंदर और वैसा ही हम उसके अकॉर्डिंग जो है काम कर पाएंगे। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट रोबोट की बात करते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, देखिए यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या है, ट्रिपल एस या फिर ट्रिपल पी आप कह सकते हैं इसको। ट्रिपल पी का मतलब है कि यहाँ पर तीन जॉइंट होते हैं, तीनों क्या होते हैं, प्रिज्मेटिक टाइप के होते हैं। प्रिज्मेटिक मतलब क्या होता है, लीनियर मोशन। यहाँ जो आपके पास पहला जॉइंट है वो क्या है, लीनियर है, दूसरा भी लीनियर है और तीसरा भी आपके पास लीनियर है। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास एंड इफेक्टर है। मैं जूम कर देता हूँ यहाँ पर, this is the end effector. Okay, इस एंड इफेक्टर को निश्चित लोकेशन तक पहुंचाने के लिए हमारे पास जो तीन तरह की मोशन है, पहला जेड एक्सिस, दूसरा वाई एक्सिस में और तीसरा एक्स एक्सिस में। ओके, सो तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया ट्रिपल पी या ट्रिपल एस, है ना, स्लाइडिंग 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 या फिर prismatic prismatic prismatic. Okay, so linear movement along the three different axis. Clear. ये क्या होता है आपके पास, ये जो रोबोट है वो काफ़ी रिजिड और एक्यूरेट होता है और ये पिक एंड प्लेस टाइप को टाइप के ऑपरेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा सुटेबल होता है। ओके, तो एक और डायग्राम इसका जैसे बता रखा है यहाँ पर। ओके, ये हो गया आपके पास base, this is the base. Okay, और ये जो आपके पास जो लिंक दिख रहा है इसके आगे जो है एंड इफेक्टर लगा होगा और एंड इफेक्टर लगा होगा और एंड इफेक्टर को पोजीशन करने के लिए यहाँ पर जो है तीन मोमेंट होगी, पहला जेड डायरेक्शन में, दूसरा वाई डायरेक्शन में, तीसरा जो है एक्स डायरेक्शन में। वो क्या होगा, लीनियर मोमेंट होगा। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया, तीनों जो जॉइंट है वो प्रिज्मेटिक टाइप के होंगे। ओके, तो इसका जो वर्क स्पेस होगा आपको इस प्रकार जो है क्यूब जो है प्राप्त होगा। ओके, और ये भी जो है डायग्राम दिखाया गया है किस प्रकार से जो है ये रोबोट हम यूज करते हैं पिक एंड प्लेस ऑपरेशन के लिए।
ओके, और इस प्रकार रोबोट का एग्जाम्पल है सिग्मा रोबोट, तो ये हमें जो है ध्यान रखना है यहाँ पर। Second type is the cylindrical coordinate robot. Okay, तो इसके अंदर क्या होता है, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट रोबोट के अंदर यहाँ पे दो लीनियर मोमेंट होता है और यहाँ पर एक जो है रोटरी मोमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। जैसे कि हम यहाँ, यहाँ पर देखते रहे हम रोबोट के लिए, रोबोट देखिए, अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ, तो ये आपके पास जो बेस हो गया, बेस एंड वन लिंक जो है आपका वो प्रिज्मेटिक जॉइंट है, एक जो जॉइंट है वो प्रिज्मेटिक जॉइंट है, जो है लीनियर मोमेंट करेगा। जो दूसरा जॉइंट है वो क्या है, रोटरी जॉइंट है, जो यहाँ पे जो रोटरी मोशन करेगा। और जो तीसरा जो जॉइंट है वो कैसा है आपके पास, प्रिज्मेटिक जॉइंट है अगेन। तो यहाँ पर जो है दो लीनियर मोमेंट होती है और एक आपके पास जो रोटरी मोमेंट होती है। तो इसका टाइप हो गया आपके पास टी पी पी या फिर T S S, mean twisting. Actually क्या आपके पास ट्विस्टिंग टाइप का है, ट्विस्टिंग प्रिज्मेटिक प्रिज्मेटिक या फिर twisting sliding sliding. Okay, but इसके अंदर एक क्या है कि इसका जो डायनेमिक परफॉर्मेंस है वो काफ़ी पुअर होता है। Okay, and use to handle object in manufacturing, okay, and can't reach the object lying on the floor. अगर कोई सी, अगर जो है किसी ऑब्जेक्ट को फ्लोर पर अगर वो पड़ा हुआ है, ओके, तो उस फ्लोर से ही उसको ऑब्जेक्ट को पिक नहीं कर सकता है। ओके, तो ये, ये जो इसका डिस, जो है डिसएडवांटेज हो गया। अगर आप इसको आसानी से अगर समझें अगर हम इस रोबोट को, तो देखिए इस प्रकार से है कि आपके पास जो एक क्रेन आपको दिख रही है, जो ये जो लिंक आपको दिख रहा है फर्स्ट वो क्या कर सकता है, रोट जो है ट्विस्ट कर सकता है, इस प्रकार से जो है रोटेट कर सकता है। ओके, और ये जो आपको लिंक दिख रहा है वो इस प्रकार से जो है स्लाइडिंग मोशन कर सकता है। Okay, and the third link आपके पास ये है वो क्या कर सकता है, ऊपर नीचे स्लाइडिंग मोशन कर सकता है। मीन्स किसी ऑब्जेक्ट को अगर आपको उठाना है, लिफ्ट करना है, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर अगर हैंडल करना है, तो इस प्रकार से एक लिंक आपका जो है वर्टिकली मोशन करेगा, एक लिंक आपका जो है इस डायरेक्शन मोशन करेगा, और जो, और जो आपके पास जो पहला लिंक है वो क्या करेगा, ट्विस्ट करेगा, रोटेट होगा इस प्रकार से। Okay, so this is the basically structure, this is the T P P और टी एस एस। और इसका जो एग्जाम्पल आपके पास वो क्या है, वर्सेट्रॉन 600। ये जो है रोबोट का एग्जाम्पल है, जो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट रोबोट का एक एग्जाम्पल है। अगर हम इसका जो है वर्क स्पेस की बात करें तो आपको जो है एक एनुलर स्पेस दिखता है सिलेंडर का, वो क्या होता है, the work space of this cylindrical robot. Okay, और अगर हम देखें यहाँ पर तो यहाँ पर जो तीन मोशन होती है, first is the twisting moment, one is the linear moment and the third is also linear moment. तो यहाँ पे जो दो लीनियर मोमेंट हमको देखने को मिलती है और एक आपको यहाँ पे जो है रोटरी मोमेंट देखने को मिलती है। थर्ड इज द पोलर और स्फेरिकल कोऑर्डिनेट रोबोट। इसमें क्या होता है देखिए, इसमें एक लीनियर मोमेंट होती है और दो रोटरी मोमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिलती है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस जो है डायग्राम के अंदर।
क्या यहाँ पे आपके पास जो ये आपका बेस हो गया और इस बेस पे जो एक लिंक आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये क्या कर सकता है, ट्विस्ट कर सकता है। ओके, और ये जो दूसरा लिंक है आपके पास ये भी ट्विस्ट कर सकता है। और ये जो तीसरा लिंक आपको दिख रहा है वो क्या कर सकता है, वो वाई डायरेक्शन में मूवमेंट कर सकता है लीनियर। तो यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है वन लीनियर मूवमेंट कर सकता है और दो रोटरी मूवमेंट कर सकता है। यानी कि यहाँ पर जो तीन जॉइंट हैं, तीन जॉइंट में से जो दो जॉइंट हैं वहाँ पर मोटर लगी हुई है जो रोटरी मोशन करेंगे, और एक जगह पे जो एक्चुएटर लगा है वो प्रिज्मेटिक टाइप का लगा हुआ है जो यहाँ पर लीनियर मोशन करता है। इसकी भी जो डायनेमिक परफॉर्मेंस है वो काफ़ी पुअर होती है, यानी कि जब बहुत सारे फोर्स लगते हैं, जब फोर्स एक्शन में करता है तो यहाँ पे जो स्टेबल नहीं होता है, रोबोट स्टेबल नहीं होता है और जो है पुअर डायनेमिक्स परफॉर्मेंस हमें आपको देखने को मिलती है। And this is use to handle object in manufacturing and can't reach the object lying on the floor. ये भी जो आपके पास जो रोबोट दिख रहा है वो फ्लोर पर जो ऑब्जेक्ट है उसको उठा नहीं पाता है, उसको पीक प्लेस नहीं कर पाता है। तो इसका एग्जांपल क्या है, इसका, इसका एग्जांपल है यूनिमेट 200। जो आपके पास रोबोट है वो पोलर या फिर हम इसको स्फेरिकल रोबोट भी कहते हैं। इसका एग्जांपल क्या है, यूनिमेट 200 रोबोट। तो fourth one is the revolute और आर्टिकुलेटेड कोऑर्डिनेट रोबोट। ये ऐसा रोबोट है जो ह्यूमन का जो हैंड है उसके इक्विवेलेंट होता है। जिस प्रकार से हम अपने हैंड को किसी भी डायरेक्शन में रोटेट कर सकते हैं, इस प्रकार से यहाँ पर भी, यहाँ पर भी जो तीन जो जॉइंट होते हैं वो तीनों क्या होते हैं, रोटरी टाइप के आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। Rotary movement about the three different axis, जो भी तीन एक्सिस हैं उसमें जो यहाँ पर हमें रोटरी मोशन देखने को मिलती है। ओके, पहला जो जॉइंट होगा वहाँ पर भी मोटर लगी है जो रोटरी मोशन करेगी, दूसरे जॉइंट पर भी मोटर लगी है जो, जो रोटरी मोशन करेगी, और तीसरे जॉइंट पर भी यहाँ पर रोटरी मोशन होती है। ये भी जो होता है आपके पास वो रिजिड और एक्यूरेट नहीं होता है। ओके, और मैन्युफैक्चरिंग के अंदर ये ऑब्जेक्ट को हैंडल करने में काम आता है। अगर हम इसके एग्जांपल की बात करें तो टी थ्री और पूमा रोबोट जो है वो इसका एग्जाम्पल है रिवोल्यूट आर्टिकुलेटेड कोऑर्डिनेट रोबोट का। Third one is the SCARA robot. SCARA robot की अगर हम फुल फॉर्म देखें तो स्काला रोबोट की फुल फॉर्म है selectively compliance assembly robot arm. तो ये मेनली जो है असेंबली के काम आता है, इन द प्रोडक्शन जो है बहुत जो है ज़्यादा इसका उपयोग किया जाता है। It can perform assembly task precisely and fast. इस प्रकार से ये आपके पास जो है रोबोट दिख रहा है यहाँ पर, ये क्या कर रहा है, यहाँ से जो है इस डिस्क को उठा रहा है और यहाँ पर ये इस जो है बॉक्स में इसको जो है इस प्रकार से ये रख रहा है, डिस्क को अरेंज कर रहा है। तो ये जो है <clears throat> pick and place, sorry pick and place type का जो ऑपरेशन यहाँ पर किया जा रहा है इस रोबोट के द्वारा। अगर आप इसके अंदर देखें तो यहाँ पर भी जो है दो रोटरी जॉइंट आपको दिखेंगे, एक तो यहाँ पर और एक यहाँ पर। ओके, यहाँ पर एक मोटर लगी जो रोटरी, जो रोटरी मोशन करेगी, यहाँ पर भी एक मोटर लगी है जो रोटरी मोशन करेगी, और यहाँ पर जो लिंक आपको दिख रहा है वो क्या करेगा, स्लाइडिंग मोशन कर रहा है अपवर्ड।
अपवर्ड डाउनवर्ड जो स्लाइडिंग मोशन कर रहा है। मीन्स यहाँ पर दो रोटरी जॉइंट और, और एक आपके पास क्या है, प्रिज्मेटिक जॉइंट है। Okay, it is most adept in pick and place operation in any assembly line in industry with speed as well as precision. तो ये जो है स्पीड के साथ काम भी करता है और काफ़ी प्रिसीजन के साथ भी काम करता है। This is highly used in the industry for pick and place operation. तो इस प्रकार से जो है पांच जो है कॉन्फ़िगरेशन हमने यहाँ पे देखे, तो इसको हम जो ओवरव्यू ले लेते हैं। कार्टेशियन ट्रिपल पी यानी कि जो तीनों ही जॉइंट होते हैं वो प्रिज्मेटिक होते हैं। आर पी पी मीन्स एक आपके पास जो है रोटरी होगा और बाकी दो क्या होंगे आपके पास, वो लीनियर होते हैं, प्रिज्मेटिक होते हैं। Third is the spherical. Spherical में क्या होता है कि दो तो रोटरी होते हैं और थर्ड क्या होता है वो लीनियर होता है। आर्टिकुलेटर में क्या होता है, आर्टिकुलेटर में क्या होता है कि तीनों ही आपके पास जो है रोटरी होते हैं, first rotary, second rotary and third rotary. और जो आपके पास स्कारा रोबोट है, स्कारा रोबोट भी जो है इस प्रकार से जो है स्फेरिकल जैसा ही होता है, लेकिन यहाँ पर जो है कुछ इसमें जो है डिफरेंस होता है यहाँ पर कि ये जो आपके पास जो थर्ड लिंक है वो वर्टिकल ही मोशन करता है। देखिए यहाँ भी आर आर पी कॉन्फ़िगरेशन है और यहाँ भी आर आर पी कॉन्फ़िगरेशन है स्फेरिकल में भी। ओके, लेकिन यहाँ पे जो प्रिज्मेटिक जॉइंट है वो यहाँ पर वर्टिकल ही मोशन करता है, तो ये जो है डिफरेंस हो जाता है आपके पास स्कारा रोबोट और स्फेरिकल रोबोट के अंदर। ओके, तो और अगर हम देखें तो कार्टेशियन के अंदर एक्सिस वन के ऊपर क्या होता है, प्रिज्मेटिक जॉइंट होता है, एक्सिस टू में प्रिज्मेटिक जॉइंट और एक्सिस थ्री में भी प्रिज्मेटिक जॉइंट, और यहाँ पर रोटरी जॉइंट एक भी नहीं होता है कार्टेशियन के अंदर। देखिए यहाँ पर एक भी जो है रोटरी जॉइंट नहीं है। ओके, पहला एक्सिस भी लीनियर है, दूसरा भी लीनियर है और तीसरा भी यहाँ पर लीनियर है। सिलेंड्रिकल के अंदर पहला रोटरी होता है, बाकी दोनों क्या होते हैं, प्रिज्मेटिक होते हैं, और यहाँ पर जो है एक रोटरी जॉइंट इस प्रकार से हमें देखने को मिलता है। स्फेरिकल की बात करें तो यहाँ पर दो रोटरी जॉइंट मिलेंगे और जो तीसरा जो एक्सिस है वो हम, हमें हमें यहाँ पर जो है प्रिज्मेटिक देखने को मिलता है। स्कारा रोबोट की बात करें तो यहाँ पर जो है पहले दो जॉइंट हमें जो है रोटरी टाइप के मिलते हैं और तीसरा हमें जो है प्रिज्मेटिक जो है देखने को मिलता है। अगर हम आर्टिकुलेटेड की बात करें, आर्टिकुलेटेड रोबोट की बात अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है तीनों ही जो, जो एक्सिस है वो हमें हमें यहाँ पर जो है रोटरी टाइप को रोटरी टाइप के हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ओके, तो हम यहाँ पर एक बार जो है इनको और कंपेयर कर लेते हैं। एक्चुअली हम यहाँ पे देखते हैं कि इसका जो वर्क स्पेस होता है वो कैसा बनता है। ओके, तो यहाँ आपके पास जो है कार्टेशियन रोबोट है, जो कार्टेशियन रोबोट होता है उसमें तीनों जो एक्सिस है वो क्या होते हैं, प्रिज्मेटिक टाइप के होते हैं। ओके, और इसका जो वर्क स्पेस बनता है वो क्या बनता है, एक जो है क्यूबॉइड बनता है। ओके, एक जो है क्यूबॉइड शेप का जो है वर्क स्पेस हमें यहाँ पे दिखेगा। अगर हम बात करें सिलेंड्रिकल रोबोट की, तो सिलेंड्रिकल रोबोट का जो वर्क स्पेस बनता है वो क्या बनता है, ये सिलेंड्रिकल टाइप का जो है वर्क स्पेस बनता है। एनुलर स्पेस सिलेंड्रिकल का जो है हमें देखने को मिलता है वर्क स्पेस के रूप में। अगर हम स्फेरिकल की बात करें तो अगर हम स्पेरिकल की बात करें तो यहाँ पर दो रोटरी जॉइंट और एक जो है लीनियर जॉइंट होता है और यहाँ पर हमें जो है एक स्फेयर का एक सेगमेंट हमें जो है वर्क स्पेस के रूप में हमें जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। और अगर हम बात करें आर्टिकुलेटेड का तो आर्टिकुलेटेड के अंदर भी हमें क्या मिलता है, हमें जो एक जो इन्वेलप है, जो वर्क स्पेस है वो एक सेगमेंट हमें देखने को मिलता है, स्फेरिकल सेगमेंट, और इस प्रकार से हमें जो है देखने को मिलता है। ओके, और अगर हम स्काई रोबोट की बात करें तो sky robot is some different robot. Okay, तो इसका भी जो वर्क स्पेस है हमें जो है स्फेरिकल का सेगमेंट हमें देखने को मिलता है, स्फेरिकल जो स्पेसिफिक सेगमेंट देखने को मिलता है उसका जो अगर हम टॉप व्यू देखें तो हमें टॉप व्यू जो है कुछ इस प्रकार से हमें जो है दिखाई यहाँ पर देता है। ओके, तो this is the work space. Work space का मतलब ये है कि वर्क स्पेस एक वॉल्यूम होता है, एक स्पेस होता है, एक जगह होती है जहाँ पर आपका एंड इफेक्टर पहुँच सकता है। ठीक है, यहाँ पर जो एनुलर स्पेस है इसका मतलब क्या है कि इस एनुलर स्पेस के अंदर एंड इफेक्टर आपका कहीं भी आप जो है एंड, एंड इफेक्टर को आप पहुँचा सकते हैं इस सिलेंड्रिकल रोबोट के अंदर। ओके, जैसे कि आपको ये जो है वर्क स्पेस दिख रहा है आपको, तो इस वर्क स्पेस के अंदर जो एंड इफेक्टर है वो किसी भी पॉइंट पर पहुँच सकता है। ओके, तो इस प्रकार से हम जो है लास्ट एक जो है हम जो है यहाँ पर एडवांटेज और डिसएडवांटेज देख लेते हैं। सभी जो भी हमारे पास जो पांच टाइप के जो रोबोट हैं उनका हम देख लेते हैं, हम यहाँ पे देखेंगे। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट रोबोट, ओके, तो इसका एडवांटेज क्या क्या है एक बार हम ब्रीफली देख लेंगे सभी के। तो यहाँ पे जो है तीन लीनियर एक्सिस हैं, इजी टू विजुअलाइज, और यहाँ पे जो रिजिड स्ट्रक्चर होता है, और हम जो है ऑफलाइन आसानी से प्रोग्राम कर सकते हैं क्योंकि लीनियर मोशन ही हमें कराना है। Linear axis make for easy mechanical stops. यहाँ पे जो हम हार्ड स्टॉप्स लगाते हैं, मैकेनिकल स्टॉप्स लगाते हैं रोबोट के अंदर, तो वो लगाना काफ़ी आसान होता है। लीनियर एक्सिस पे लगा दीजिए आपकी ये जो मैक्सिमम लिमिट है वहाँ पे स्टॉप लगाना है तो वो जो है काफ़ी आसान होता है। डिसएडवांटेज क्या क्या वो देख लेते हैं हम यहाँ पर। Can only reach in in front of itself, ये जो है अपने स्ट्रक्चर के सामने ही पहुँच सकता है, रोटेट तो कर ही नहीं सकता है। ओके, तो केवल जो है इस एक्सिस के जो है पैरेलल ही जा सकता है। Okay, in front of itself. Require large floor space, obviously ये जो है काफ़ी साइज में काफ़ी बड़ा होता है कार्टेशियन, तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट रोबोट को काफ़ी लार्ज स्पेस की यहाँ पर आवश्यकता होती है। Okay, and axis hard to seal, और जो एक्सिस है मोमेंट की उसको सील करना काफ़ी हार्ड हो जाता है। सिलेंड्रिकल की अगर हम बात करें तो सिलेंड्रिकल के एडवांटेज क्या क्या है, यहाँ पर दो लीनियर जॉइंट है और यहाँ पर एक आपके पास रोटरी जॉइंट आपको देखने को मिलता है, एक्सिस देखने को मिलता है। ये जो है अपने चारों तरफ जो है घूम करके कहीं भी जो है ये पहुंच सकता है एंड इफेक्टर इसका। जैसे कि इसके अंदर यहाँ पर क्या कर सकता है, केवल जो है अपने एक्सिस के सामने ही पहुंच सकता है, लेकिन ये क्या कर सकता है, यहाँ पे एंड इफेक्टर जो है चारों तरफ जो है घूम करके कहीं भी पहुंच सकता है एंड इफेक्टर सिलेंड्रिकल के अंदर, क्योंकि जो पहला लिंक वो क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, तो उसके रोटेट होने से एंड इफेक्टर जो है अपने चारों तरफ घूम करके कहीं भी पहुंच सकता है। Reach and height axis rigid axis, Okay, rotation axis easy to seal. यहाँ जो रोटेशनल एक्सिस होता है उसको सीलिंग करना बहुत ही आसान होता है, लेकिन जो, जो लीनियर एक्सिस है उसको सील करना आसान नहीं होता है। ओके, डिसएडवांटेज की अगर हम बात करें तो can not reach above itself, यानी कि जितनी इसकी हाइट है रोबोट की उससे ऊपर ये नहीं, उससे ऊपर ये नहीं पहुँच सकता। Okay, base rotation axis is less rigid than a linear. जैसे कि हमने देखा इसकी डायनेमिक परफॉर्मेंस जो है अच्छी नहीं होती है और रिजिडिटी भी ज़्यादा नहीं होती है। Linear axis is hard to seal, obviously यहाँ पर दो लीनियर एक्सिस है जिसको सील करना हार्ड होता है। Will not reach around the obstacles. Okay, अगर ऑब्स्टेकल होते हैं तो उसके अराउंड जो है रीच नहीं कर पाता है, पहुँच नहीं पाता है। Horizontal motion is circular, horizontal motion क्या होती है वो सर्कुलर होती है यहाँ पर। तीसरी बात करें हम स्पेरिकल, स्पेरिकल कोऑर्डिनेट रोबोट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक लीनियर एक्सिस होता है और दो रोटरी एक्सिस होते हैं, और ये जो है हॉरिजॉन्टली जो है काफ़ी जो है लंबी दूरी तक जा सकता है। Okay, can't reach around obstacle generally has short vertical reach. अगर इसकी वर्किंग के बीच में अगर कोई ऑब्स्टेकल आ रहा है तो वो जो है उसके जो है क्रॉस जो है मूवमेंट नहीं कर पाता, उसके अराउंड जो है वो नहीं मूव कर पाता है। तो ये थोड़ी जो है जो है डिसएडवांटेज इसकी जो है रह जाती है, जो है डिसएडवांटेज है यहाँ पर। आर्टिकुलेट की हम बात करें, आर्टिकुलेटेड जॉइंटेड आर्म रोबोट की, तो यहाँ जो है तीनों रोटरी एक्सिस होती हैं यहाँ पर, और ये जो है किसी भी ऑब्स्टेकल के अबो और बिलो ये पहुँच सकता है आसानी से, क्योंकि यहाँ पर तीनों रोटरी एक्सिस है तो वो किसी जो किसी भी जो है पोजीशन के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, वो रोटेट करके वो किसी भी ऑब्स्टेकल के जो है रीच कर जा, किसी भी ऑब्स्टेकल तक ये क्या कर सकता है, वो रीच कर सकता है above below. And largest work area for least work floor space, यानी कि कम फ्लोर स्पेस पर भी ये लार्ज वर्क एरिया के अकॉर्डिंग जो है काम करता है। टू और four ways to reach a point, ठीक है, काफ़ी जो है अच्छे तरीके से जो है किसी पॉइंट पर पहुँच सकता है। एंड ओके, ये जो है यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशन है किसी भी पॉइंट तक पहुँचने के लिए, तो यहाँ पर जो है एक सिंगल कॉन्फ़िगरेशन नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर जो है तीनों रोटरी एक्सिस हैं, तीनों रोटरी जॉइंट हैं, तो यहाँ पर जो एक से ज़्यादा जो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन होते हैं तो इसको डिसाइड करना थोड़ा सा हार्ड काम हो जाता है, जो है तो थोड़ा सा जो है कॉम्प्लेक्स होता है। मोस्ट कॉम्प्लेक्स मैनिपुलेटर, तो यहाँ जो मैनिपुलेटर है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। स्काला रोबोट की हम बात करें तो यहाँ पर एक लीनियर एक्सिस है और दो यहाँ पर जो है रोटरी एक्सिस है। ओके, हाइट एक्सिस रिजिड होती है। Large work area for large work area for जो है फ्लोर स्पेस, यहाँ जो कम फ्लोर स्पेस में हमें जो लार्ज लार्ज वर्क एरिया हमें देखने को मिलता है। Can reach around the obstacle, ये जो है ऑब्स्टेकल के अराउंड पहुँच सकता है। ओके, हाईली कॉम्प्लेक्स आर्म, ये जो कॉम्प्लेक्स है और ऑफलाइन इसको प्रोग्राम करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। And two ways to reach a point, किसी पॉइंट तक पहुँचने के लिए हम जो है दो कॉन्फ़िगरेशन से पहुँच सकते हैं, तो ये थोड़ी जो है डिफिकल्ट होता है कि आप कौन सा जो है कॉन्फ़िगरेशन आप जो है प्रोग्राम के अंदर आप जो लिख रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने देखा यहाँ पर comparison of all five configurations, robot configurations and all the types of the robot based on the configuration. अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.